चले एक सीधर रुख करवात हूँ आप सभी को अगली ख़बर से जो राहिस्तान के दौसर जली से सामना रही है राहिस्तान की दौसर जली के अंदर एक छातर के साथ में मारपीड करने का मामला सामनाया है जहां पर आप सभी को बता दूँ कि छातर घर से विध्याले जाने के लिए निकला और उसके बाद में विध्याले में किसी विध्यारती के साथ में उसके साथ में कहा सुनी हो इसी के चलते वे ये पूरी मारपीड का मामला सामनाया है मारपीट इस हद तक की गई है कि मारपीट करने के बाद में उसे अस्पिताल में बढ़ती करवाना पड़ा और जब उसे स्वामधा एक स्वास केंदर के अंदर बढ़ती करवाया गया तो उसकी हालत को नाजुक देखते हैं उसे जिलाश पताल भी रैफर कर दिया गया है क्या कुछ ये मामला बया कर रहा है, क्या किरकात, क्यों मारपीड की गई है इन सभी की तमाम जानगारी मैं आप सभी को सिदा मारे इस रिपोर्ट से दिखाऊंगा तुन असर डालते हैं इस रिपोर्ट के ओर दौसर जिली के सिकंद्रा थाना एलाके में बुर्ली गाउं में राज के उच्चि प्राड्मिक विदाले के पांचियू दक्षा में पढ़ने वाले चादर के साथ गाउं के ही एक जने के दौरा मारपीट करने का मामला सामना है चादर के अभिभावकों ने सिकंद्रा थाने में एक जने के खिलाफ में चादर के साथ में मारपीट करने का मामला दर्च कराया मारपीट के बाद चातर की हालत काफी बिगड गई और इसके बाद में राज के सामुदा एक स्वास केंदर सिकंद्रा में उसे भड़ती करवाया जहाँ पर सिकित्सकों ने गंबी रवस्ता देखते हुई जिला स्पताल रेफर कर दिया और पुलिस ने बताया कि धर्म सिंग गूजर ने मामला दर्च करवाया की उसके भाई का लड़का कप्तान राज के उच प्रारत में की विध्याले बुडली में पांच की कक्षा में पढ़ता है मंगलवार को छातर गर से स्कूल गया था जहाँ पर किसी अन्य छातर के साथ में कहा सुनी हो गई और इसी बात को लेकर के गाउं के ही महिंद्य सिंग गूजर ने चातर कप्तान के साथ में मारपीट कर भी मारपीट के बाद चातर बेहोश हो गया और परिजनों ने चातर को अस्पताल में बढ़ती करवाया है जहाँ पर चिकेशकों ने जिला स्पिताल में रैफर किया और फिलाल छात्र का स्पिताल में इलाज भी जारी है पुलिस ने मामला दर्ज करके जाच शुरू की फिलाल देश और तुने की तमाम बड़ी कबरों के लिएता ही बने रहें न्यूजाइटिन के साथ नमश्यूजाँ